Hello guys, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ TP-Link company के ओर से आने वाला TP-Link wifi extender के बारे में, जिसका मॉडल नेम है N three hundred two into two MIMO technology को यूज़ किया गया है, जिसके अंदर आपको three hundred M B P S और टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ देखने को मिल जाता है, जो कि इन्होंने बताया हुआ है। और ये हम टेस्ट भी करेंगे, स्पीड टेस्ट करेंगे, मोबाइल के थ्रू टेस्ट करेंगे, जो कि हम एग्जिस्टिंग वाईफाई के थ्रू भी स्पीड टेस्ट करेंगे, इसे लगा के एक्सटेंड होता भी है भी कि नहीं। और जैसे कि इसके अंदर इथरनेट का पोर्ट देखने को मिलता है, वो हम सीपीयू में लगा के कनेक्ट करके भी देखेंगे वाईफाई के थ्रू स्पीड ज़्यादा देखने को मिलता है या फिर इथरनेट के थ्रू स्पीड ज़्यादा देखने को मिलता है। और कंप्लीट इंस्टॉलेशन मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। सो आप भी सोचो कोई अच्छा सा वाईफाई एक्सटेंडर परचेस करने के लिए आपका बजट अराउंड थाउजेंड रुपीज के करीब है, तो ये मैंने अमेजन से परचेस किया था वन थाउजेंड नाइनटी नाइन का। अमेजन पे डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, सेम ये वाईफाई एक्सटेंडर कोई फोर्टीन हंड्रेड फिफ्टीन हंड्रेड का सेल कर रहा है। जो Best Seller रहेगा उसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जब मैंने परचेस किया ऑफर भी चालू था, तो हो सके आपको भी कम प्राइस में मिल जाए। आप एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, प्राइस अप एंड डाउन भी होते रहता है। और ये वीडियो आप टू थाउजेंड ट्वेंटी टू या फिर टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में देख रहे हो, सिक्स सिक्स मंथ में हमारे इस टाइप के वाईफाई एक्सटेंडर अपडेट होते रहते हैं। जो लेटेस्ट वाले रहेंगे उनकी लिंक भी आपको मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, तो आप एक बार डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लेना। तो चलो इसे कर लेते हैं अनबॉक्स। बॉक्स के अंदर एक यूजर मैनुअल देखने को मिल जाएगा, जिसके अंदर कंप्लीट सेटअप बताया गया, जो कि मैं आपको इस वीडियो में बता दूंगा। इसे रख देते हैं हम साइड में। तो वाईफाई एक्सटेंडर के अंदर आपको दो एंटीनास देखने को मिल जाएगा, तो इसे कर लेते हैं ऊपर। और उसके बाद में मैं आपको दिखा देता हूँ डिजाइन। कुछ इस टाइप का आपको थ्री पिन का सॉकेट के अंदर ये कनेक्ट हो जाएगा इस तरह से। और ऊपर के साइड में हमारा एंटीना रहेगा, इधर TP-Link की ब्रांडिंग दी गई है। और बगल साइड में कुछ इस टाइप का आपको टेक्नोलॉजी देखने को मिल जाता है, मतलब डिजाइन देखने को मिल जाता है। नीचे आपको इथरनेट का पोर्ट भी दिया गया है, जैसे कि कोई भी सीपीयू या फिर ना किसके अंदर वाईफाई का चिप ना हो तो आप इथरनेट केबल के थ्रू इसे कनेक्ट कर सकते हो, इंटरनेट प्रोवाइड कर सकते हो। इधर रीसेट का बटन दिया गया, ऊपर आपको डब्ल्यू पी एस का बटन भी देखने को मिल जाता है। और दो लाइट इंडिकेटर है, सिग्नल की और पावर की। इधर जैसे मैंने लगाया, इधर आप देख सकते हो जो कि ना लाइट इंडिकेट करने लगी, पावर ऑन हमारा हो चुका है। और इधर रीसेट का बटन भी दिया गया, तो इस टाइप का साउंड आएगा जब भी आप रीसेट के बटन पे प्रेस करोगे। और ये जो सिम इजेक्टर है ये साथ में नहीं आएगी, ये मैं जो कि मेरे मोबाइल के सिम इजेक्टर को यूज़ कर रहा हूँ। थर करके एप्लीकेशन है, वो आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड करना पड़ेगा, जो कि ऑफिशियली TP-Link का एप्लीकेशन है। तो ये आपको एप्लीकेशन देखने को मिल जाता है। और इसे डाउनलोड करने के बाद में आपको जो कि एग्जिस्टिंग वाईफाई जो आपके घर में लगा हुआ है, मेरे घर में वाईफाई जो कि हॉल के अंदर लगा हुआ है, इसे मुझे बेडरूम के अंदर सेटअप करना है। और जो कि मुझे वाईफाई का स्पीड इंक्रीज करने के लिए, जो कि मेरे कंप्यूटर के अंदर या फिर मोबाइल के अंदर थोड़ा प्रॉपर वाईफाई मुझे मिले, रेंज ज़्यादा मिले। तो जैसे एप्लीकेशन को ओपन करोगे तो कुछ इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलेगा। प्लस के आइकन पे प्रेस करना है। इसके बाद में इधर डिफरेंट डिफरेंट TP-Link के जो भी रहते सारे प्रोडक्ट शो हो जाएंगे। रेंज एक्सटेंडर को मैं यूज कर रहा हूँ, जो कि वाईफाई एक्सटेंडर है, ये रेंज एक्सटेंडर, ये रिपीटर, जो नाम लो वो नाम ले सकते हो। Power L E D is solid on, जो पावर की एल ई डी ये हमारी सॉलिड ऑन है, मतलब ब्लिंक नहीं कर रही है। तो इधर मैं कंफर्म कर देता हूँ, power L E D solid on हो चुकी है। अब ये सर्च करना स्टार्ट कर देगा। कनेक्ट टू डिवाइस, जो कि इसने सक्सेसफुली सर्च कर लिया है। प्रोसेस होने के बाद में आपको पासवर्ड सेट करने के लिए बोला जाएगा, और जो कि इसका नाम रहेगा वो इधर शो हो जाएगा T L W A eight five five R E D. Password set करने के बाद में क्रिएट के बटन पे प्रेस करना है। और उसके बाद में पूछा जाएगा कि आपका जो एग्जिस्टिंग वाईफाई है इसके अंदर किसके अंदर कनेक्ट करना, तो आपका कौन सा वाला। तो इधर मेरे घर के आसपास में बहुत सारे वाईफाई, मेरा वाला जो I O T one two करके है एग्जिस्टिंग वाला वो वाला, और इस एप्लीकेशन को मैंने ऑलरेडी यूज़ किया गया है, तो ऑटोमेटिकली इसने जो मेरा एग्जिस्टिंग पासवर्ड है उसने डिटेक्ट कर लिया इसके बाद मैं नेक्स्ट पे क्लिक कर देता हूँ। आपको पासवर्ड फिल करना पड़ेगा जो कि डिटेक्ट नहीं करेगा फर्स्ट टाइम कनेक्ट करोगे तो। और इसके बाद में आपको नेक्स्ट पे प्रेस कर देना। इसके अंदर टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ देखने को मिलता है और मेरा जो एग्जिस्टिंग वाईफाई है वो भी टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ का ही है। तो अभी मैं नेक्स्ट पे प्रेस करता हूँ। इधर आप देख सकते हो जो वाईफाई का इसका नाम रहेगा I O T one two E X T. आगे ई एक्स टी का मतलब होता है एक्सटेंडर। उसका पासवर्ड जो कि इधर शो हो रहा है, इधर आपको एडिट पे क्लिक करके इसका नाम भी चेंज कर सकते हो, जो नाम रखना चाहते हो वो रख सकते हो। उसके बाद में आपको अप्लाइंग your setting में प्रेस करोगे तो आपको जो कि ये हंड्रेड परसेंट हो जाएगा विद इन सेकंड में। हंड्रेड परसेंट होने के बाद में कंफर्म लोकेशन का ऑप्शन आएगा, तो हाँ कंफर्म कर लिया, लोकेशन is good. इसके बाद में आपका जो वाईफाई का नाम और पासवर्ड शो होगा ये वाले का, जो आप देख सकते हो I O T one two X T करके शो हो रहा है। All set, congratulation, connect to network. तो ये वाले से आपको कनेक्ट करने के लिए बोल रहा है, तो हाँ मुझे ये वाले से कनेक्ट करना, तो इसमें मैं टैप करता हूँ। विद इन सेकंड में जिस तरह वाईफाई से कनेक्ट होता है उस तरह हमारा कनेक्ट हो जाएगा। ऑप्टिंग I P address, तो ऑप्टेनिंग हो रहा है I P address. और ये उसके बाद मैं डन पे प्रेस कर देता हूँ तो हमारा सक्सेसफुली हो चुका है कनेक्ट। और इधर आप देख सकते हो फुल नेटवर्क आ चुके हैं और इधर मैं दोनों डिवाइस शो हो रहे हैं। तो अब मैं क्या करता हूँ, स्पीड टेस्ट कराता हूँ कि इसके अंदर और इसके अंदर में क्या डिफरेंट है। तो सबसे पहला मेरा जो एग्जिस्टिंग डबल एंटीना वाला वाईफाई, इससे मैं कनेक्ट करता हूँ और इसके अंदर नेट स्पीड हम चेक करते हैं। तो क्या करता हूँ, इसको पावर ऑफ कर देता हूँ। तो इधर मेरा जो एक्सटेंडर का बोर्ड का इसको मैं बंद कर देता हूँ। एक्सटेंडर भी बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है कंप्लीट पीसी को उठाने के लिए, गेमिंग पीसी को उठाने के लिए। दस एम्पियर का देखने को मिलता है। इसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप देखना चाहते हो तो देख सकते हो। तो मैं फिर से वाईफाई को बंद करके चालू करता हूँ, ऑटोमेटिकली मेरे पुराने वाला वाईफाई में जाके कनेक्ट कर लेगा। सो ये I O T one two में कनेक्ट कर लिया, जो कि मेरा ओल्ड वाईफाई हॉल में लगा हुआ और मैं हूँ बेडरूम में। सो इधर आप देख सकते हो नेटवर्क मुझे दो मिल रहे हैं। इधर मैं नेट्स, इधर मैं प्राइवेट टैब के अंदर आ जाता हूँ, कोई भी कैशे वगैरह सेव नहीं रहेगा। सो इधर मैं सर्च करता हूँ नेट स्पीड टेस्ट और इसके बाद मैं फिर इधर मैं आता हूँ सबसे पहली वेबसाइट जो कि मोस्ट पॉपुलर वेबसाइट है, सभी लोग इसके थ्रू ही चेक करते हैं। इसमें मैं टैप करता हूँ। टैप करने के बाद में हम देख लेंगे इसके अंदर कितनी स्पीड देखने को मिल रही है। इसे मैं कट करता हूँ और गो पे क्लिक करता हूँ। तो ये मेरे एग्जिस्टिंग वाईफाई है, इसके थ्रू ये स्पीड मुझे जो कि देगा कितना स्पीड इसके थ्रू मिल रहा है। इसके बाद में इस वाईफाई में हम कनेक्ट करेंगे और देखिए कितना स्पीड हमें देखने को मिलता है। सो, ये देख सकते हो। तो स्पीड में काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएशन देखने को मिल रही थी, five M B P S तक कि मुझे मेरे ओल्ड वाले वाईफाई जो हॉल के अंदर लगा हो वहाँ स्पीड देखने को मिल रही है। अब मैं इस वाईफाई को जो कि करता हूँ पावर ऑन, पावर ऑन करके देखते हैं हम इसके अंदर कितनी स्पीड देखने को मिल रही है। और इधर मैं वाईफाई के अंदर आ जाता हूँ, जैसे ये पावर ऑन हो जाएगा सक्सेसफुली इधर सर्च होकर भी शो हो जाएगा। तो इसको थोड़ा सा टाइम लगेगा, दस से पंद्रह सेकंड। तो ये देख सकते हो हमारा सक्सेसफुली हो चुका है। टैप करता हूँ नए वाले के अंदर और नए वाले के अंदर सक्सेसफुली जाके मेरा कनेक्ट हो जाएगा। इधर आप देखते हो सिग्नल में ब्लू कलर शो हो रहा है, तो इसका मतलब ये है कि इसके अंदर ईथरनेट आ रहा है। रेड कलर शो होगा तो इसका मतलब ये रहेगा कि इसके अंदर इंटरनेट नहीं आ रहा है। अब मैं क्या करता हूँ, आता हूँ मेरे गूगल क्रोम के अंदर। पहले हमारा five point fifteen M B P S की स्पीड देखने को मिल रही थी, सेम मैं सर्च करता हूँ नेट स्पीड। फिर बाद में मैं मेरे सबसे पहली फर्स्ट वाली वेबसाइट, जो वेबसाइट पे हमने पहले टेस्ट किया, उस पर चल जाता हूँ और इधर मैं गो पे क्लिक करता हूँ। जैसे गो पे क्लिक करूँगा तो इस एक्सटेंडर के थ्रू कितनी स्पीड मुझे मिल रही है वो भी पता चल जाएगा।
सो एक्सटेंडर के थ्रू काफ़ी अच्छी खासी मुझे स्पीड देखने को मिली, फ्लक्चुएशन भी बहुत ही कम है, सेवनटीन एटीन सेवनटीन एटीन के आसपास ही है। और हैज़ कंपेयर टू जो मेरा पुराने वाला वाईफाई के अंदर फ्लक्चुएशन मेरे को जो कि दस नौ एम बी पी एस जाने के बाद में पाँच एम बी पी एस वापस दस आठ नौ इतना एम बी पी एस का देखने को मिल रहा था। तो जैसे सेवनटीन कहाँ और फिफ्टीन का फाइव एम बी पी एस का, तो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है। और अब मैं आपको बता देता हूँ जैसे कि इथरनेट केबल के थ्रू इथरनेट केबल के थ्रू ये जो कि और भी ज़्यादा स्पीड आपको जो कि जैसे कि आप अपने कंप्यूटर के अंदर है ना इसको कनेक्ट करना चाहते हो तो आप मैं आपको सजेस्ट करूँगा आप इंटरनेट केबल के थ्रू कनेक्ट कीजिए। जहाँ ये इंटरनेट का पोर्ट दिया गया ना इसके थ्रू आप अपने कंप्यूटर में कनेक्ट कीजिए तो आपको और भी अच्छी खासी स्पीड देखने को मिलेगी। तो इससे मैं मेरे कंप्यूटर के थ्रू कनेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद मैं स्पीड भी बताता हूँ, इंटरनेट केबल के थ्रू भी स्पीड बता देता हूँ और वाईफाई के थ्रू भी स्पीड बता देता हूँ, क्या डिफरेंट रहता है वो भी मैं आपको बताता हूँ। तो ये देख सकते हो मैंने मेरा कंप्यूटर ऑन कर लिया और इधर मैंने एक प्राइवेट टैब ओपन किया हुआ। अब मैं क्या करता हूँ, ये इथरनेट केबल है, इस केबल को इसके अंदर डालता हूँ और हम इस वाईफाई के अंदर मेरा कंप्यूटर के थ्रू नेट कनेक्ट करते हैं। सो ये केबल मैंने कनेक्ट कर ली है और इधर आप देख सकते हो ऑटोमेटिकली मेरा वाईफाई जो कि इंटरनेट कनेक्शन भी सक्सेसफुल हो चुका है। और इधर आप देख सकते हो डबल आपको लाइट भी शो होती रहेगी, ये आप देख सकते हो ये लाइट भी मेरी शो हो रही है। तो नेट स्पीड, ये इधर नेट स्पीड हमारा दिया गया है, इस पर मैं टैप करता हूँ और ये इथरनेट केबल जो कि केबल के थ्रू आप कनेक्ट करोगे और भी ज़्यादा फास्ट देखने को मिलेगा। आप अपने सी पी यू के बगल में लगा रहे हो तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा आप है ना इंटरनेट केबल के थ्रू ही कनेक्ट कीजिए। हम सेम वेबसाइट को यूज़ करेंगे जो पहले यूज़ करें, जिससे समझने में हमें ईजी पड़ेगा। और इधर मैं गो पे टैप करता हूँ, इसे मैंने जो कि मेरे वायर के थ्रू इथरनेट केबल के थ्रू कनेक्ट किया और ये मैं most of the time ethernet cable के थ्रू कनेक्ट करके यूज़ करता हूँ। क्यों यूज़ करता हूँ ये अभी आपको रीज़न पता चल जाएगा। इधर मुझे देख सकते हो speed twenty one M B P S की देखने को मिल रही है इसके थ्रू। और ये मैं वाईफाई के थ्रू भी कनेक्ट करके बताऊंगा। मेरे कंप्यूटर के अंदर ऑलरेडी वाईफाई भी लगा हुआ है जो कि two point four gigahertz chip वाला वाईफाई है, जो कि छोटा सा चिप रहता है जो अमेजोन पे डेढ़ सौ दो सौ का मिलता है। तो वो मुझे जो कि स्लो स्पीड प्रोवाइड करता है, क्योंकि ना हमारे एक्सटेंडर के अंदर काफ़ी अच्छी खासी स्पीड देखने को मिलती है, पर इसके सामने जो डिवाइस है, जो वाईफाई का डिवाइस है, उसके अंदर अच्छी चिप लगी है भी कि नहीं, वो भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और इतनी स्पीड आपको है ना मोबाइल के थ्रू भी मिलेगी, जो मोबाइल के अंदर चिप अच्छा वाला रहेगा जैसे वन प्लस वगैरह, तो और भी अच्छी खासी स्पीड आपको देखने को मिल जाएगी। मैक्सिमम स्पीड आप देख सकते हो twenty eight M B P S की मुझे मिल रही है और मेरा जो मेन वाईफाई बाहर लगा हुआ उसका maximum thirty five M B P S का प्लान मैंने लिया हुआ है। तो ये इथरनेट केबल के थ्रू स्पीड है। अब मैं क्या करता हूँ, इधर आता हूँ मैं सेटिंग के अंदर, ये मैंने है ना इंटरनेट को अनेबल करके रखा था, तो अब मैं वाईफाई को अनेबल करता हूँ और इंटरनेट को डिसेबल करता हूँ। जैसे डिसेबल करूँगा तो इधर आप देख सकते हो ऑटोमेटिकली ये इंटरनेट चल गया और इधर मैंने डिसेबल कर दिया। अब मैंने वाईफाई को अनेबल कर लिया है और इधर मैं टैप करता हूँ। टैप करने के बाद मैं इधर ऑटोमेटिकली जो कि देख सकते हो I O T one two E X T करके लिख के आ गया, इसके साथ में कनेक्ट भी हो चुका है सक्सेसफुली। और इसके बाद में अब जो कि ये मेरा इंटरनेट कनेक्ट है, इधर वाईफाई का मार्क भी आ गया। ये मेरा इस एक्सटेंडर के थ्रू मेरे सी पी यू के अंदर कनेक्ट है, जो कि two point four gigahertz वाली जो चिप रहती है छोटी सी अढ़ाई सौ दो सौ की आती है, इसके थ्रू कनेक्ट है वो वाईफाई वाली चिप। अब मैं आपको स्पीड शो करता हूँ और इधर मैं स्पीड टेस्ट बताता हूँ, क्योंकि काफ़ी लोग को ये रहता है कि वाईफाई का ये एक्सटेंडर परचेस कर लेते हैं, बाद में सोचते हैं कि यार स्पीड क्यों नहीं मिल रही इतनी, क्या प्रॉब्लम है। तो काफ़ी लोग को लगता है कि एक्सटेंडर में प्रॉब्लम रहेगा, पर एक्सटेंडर में प्रॉब्लम नहीं रहता है। ये मेरा वाईफाई के थ्रू कनेक्ट है और अभी आप देख सकते हो आपको स्पीड देखने को मिली fourteen M B P S के करीब, thirteen M B P S के करीब, तो thirteen fourteen twelve M B P S इतना स्पीड आपको देखने को मिल रहा है इस जो कि वाईफाई चिप के थ्रू। अभी इसको पूरा प्रोसेस होने देते हैं।
सो देख सकते हो eleven M B P S और three M B P S uploading की स्पीड है, जो कि काफ़ी कम है हैज़ कम्पेयर टू आप वीडियो वगैरह अपलोड करते हो, स्ट्रीमिंग करते हो तो उसके लिए। और हैज़ कम्पेयर टू आप देख सकते हो जैसे इंटरनेट केबल के थ्रू आपको twenty eight M B P S और फिफ्टीन, जो कि डबल से डबल की स्पीड देखने को मिल रही है। डाउनलोड की तो चलो ऑलमोस्ट हम समझ सकते हैं डेढ़ गुना है, और जो अपलोड की है तो तीन एम बी पी एस और इधर पंद्रह एम बी पी एस। और ये इंटरनेट केबल जैसे कि आपका है ना सी पी यू पास में, तो मैं भी आपको यही सजेस्ट करूंगा आप इंटरनेट केबल लगा लीजिए अपने कंप्यूटर के अंदर और उसके थ्रू आप इंटरनेट को यूज़ कीजिए, काफ़ी अच्छा आपको स्पीड देखने को मिलेगा। सो ऑलमोस्ट मैंने सभी चीज़ें इस वाईफाई एक्सटेंडर के बारे में डिटेल में बता दी। कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। तो ये मैंने अमेजन से परचेस किया था वन थाउजेंड नाइन्टी नाइन का। अमेजन पे डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, सेम एक्सटेंडर कोई फोर्टीन हंड्रेड फिफ्टीन हंड्रेड का सेल करा। जो Best Seller रहेगा उसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। जब मैंने परचेस किया ऑफर भी चालू था, तो हो सके आपको भी कम प्राइस में मिल जाए। आप एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, प्राइस अप एंड डाउन भी होते रहते। और ये वीडियो आप टू थाउजेंड ट्वेंटी टू या फिर टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में देख रहे हो, सिक्स मंथ में हमारे स्टेप का वाईफाई एक्सटेंडर अपडेट होता रहता है। जो लेटेस्ट वाला रहेगा इनकी लिंक भी आपको मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, तो आप एक बार डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लेना। तो आप आपको ये वीडियो अच्छा लगा रहेगा, वीडियो अच्छा लगा ज़्यादा से वीडियो को लाइक कर दीजिए। ऐसे और भी इंटरेस्टिंग वीडियो चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much for watching this video.